प्रभु मैं तेरा तेरा तेरा, तू मेरा मेरा मेरा, मैं तेरा तेरा तेरा, तू मेरा मेरा मेरा।
एक स्त्री किसी पुरुष से शादी करती है ना, उसमें बहुत सारे अवगुण हों, पर उसकी अपने पति के प्रति प्रीति उसे सद्गुणी बना देती है। ठीक है ना? लड़की में पहले अपने मायके के गुण होते हैं और शादी के बाद उसके ससुराल के गुण होते हैं। यदि उसके ससुराल के गुणों को वो ग्रहण तभी कर सकती है जब उसकी अपने पति के प्रति प्रीति होती है। ठीक है, ठीक है ना? प्रीति ही मनुष्य को सद्गुणी बनाती है। प्रीति ही एक ऐसी वस्तु है जिसके पास एक्सेप्टेंस पावर है, जो विरोध कम और स्वीकार ज़्यादा करती है। यदि एक पत्नी को अपने पति के प्रति प्रीति ना हो तो वो उस घर में रहना मुश्किल समझती है। वो एक परिवार से आती है, दूसरे परिवार का स्वीकार करती है, उसके लिए वो सारा परिवार नया है, रीत रिवाज नए हैं, नीति नियम नए हैं, पर फिर भी उसके लिए कुछ भी टफ नहीं है। क्यों? क्योंकि उसकी अपने पति के प्रति प्रीति है। पति के प्रति जितनी पत्नी की प्रीति है उतनी ही पत्नी मोल्ड हो सकती है, अपने आप को बदलने को तैयार होती है। ठीक है ना? सहमत हो ना मेरी बात से? हाँ ठीक है। यदि वो नहीं बदलती या पति नहीं बदलता तो इसका मतलब प्रीति की कमी है, है ना? प्रीति की कमी ही व्यक्ति को कठोर बनाती है, प्रीति की कमी ही व्यक्ति को दुर्गुणी बनाती है, प्रीति की कमी ही व्यक्ति को बदलने नहीं देती और अपना ही चलने देती है। दंभी, आडंबरी, मेरी चले, ये जहाँ प्रीति नहीं होगी वहाँ पर मेरी चले ये आसक्ति होगी। जहाँ पर आपकी प्रीति किसी और में है तो आप कोशिश करेंगे कि मेरी ना चले पर उसकी ज़रूर चलनी चाहिए। ठीक है ना? ये तो एक सांसारिक एक व्यक्ति की दूसरे व्यक्ति के प्रति प्रीति की व्याख्या है। और इस संसार में हर व्यक्ति किसी न किसी से प्रीति करता है और उस जिससे प्रीति करता है उसके गुण अपने भीतर धारण करता है। आप जिसके प्रति प्रीति करते हैं आप उसे ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है, वो कैसे चलता है, कैसे बैठता है, क्या बोलता है, कैसा करता है और उसे क्या भाता है, ठीक है ना। और आप भी उसके अनुकूल होने की कोशिश करते हैं जिसके प्रति आपकी प्रीति होती है। अब ये बात है कि आपकी प्रीति किसी सांसारिक व्यक्ति, वस्तु, पदार्थ के लिए हो सकती है, पत्नी के लिए हो सकती है, प्रेमी या प्रेमिका के लिए हो सकती है, पिता के लिए, पुत्र के लिए हो सकती है। पर ये प्रीति जो है ना, ये संसार में प्रीति कभी भी एक जैसी नहीं रहती, बदलती जरूर है। पहले वही प्रीति पति में थी, पत्नी की, बच्चे आने के बाद प्रीति कम हो गई। पहले प्रीति पत्नी में थी पति की, किसी और के आने के बाद प्रीति कम हो जाती है, या कोई और चीज का महत्व बढ़ जाता है तो पहली वाली चीज की प्रीति कम होने लगती है, ठीक है। कुछ वर्ष के लिए उतनी की उतनी प्रीति रहती है। तो आप जब किसी व्यक्ति के प्रति प्रीति करते हैं तो उस अपने आप को बदलने का पूरा प्रयास करते हैं। उसके रंग के कपड़े, उसकी पसंद की चीज़ें, उसे क्या भाता है वैसा बनाने की कोशिश, वैसा खाने की कोशिश, उसे जो अच्छा लगता है वैसा बोलने की कोशिश और वैसा चलने की कोशिश, ठीक है। हर अपना तौर तरीका और रंग ढंग बदलते हैं। इस संसार में परिवर्तनशीलता बहुत है। पहले प्रीति किसी और में, फिर किसी और में, पहले कुछ और अच्छा लगता है, बाद में कुछ और अच्छा लगता है, ठीक है। बदलाव है इस संसार में, बदलाव है, ठीक है। मानते हो ना? आपको भी हुआ होगा, किसी और से प्रीति हुई होगी, फिर किसी और के आने के बाद उससे प्रीति कम हो गई होगी। तो आपने सुना भी होगा कि आजकल तुझे मेरा ध्यान नहीं है, या आजकल तू हमें प्रेम नहीं करता या प्रेम नहीं करती है, ठीक है। क्योंकि बदलना इस संसार का स्वभाव है, एक जैसा प्रीति कभी किसी के साथ नहीं रहती। दूसरी बात कि आप दिन भर जो काम करते हैं, दिन भर जो संसार में हम लोग जिस जड़ता को लेकर, जिस असंगता और असत्य को लेकर हम जीते हैं, उसमें चिड़चिड़ापन है, स्ट्रेस है, उसमें बात बात में गुस्सा है, उसमें नकारात्मकता है, उसमें दोष दर्शन है, उसमें निंदा है, है ना। पर यदि हम इतने दोषी हैं कि हमें सबकी निंदा करने का, क्रोध करने का, लोभ करने का, हम में सौ दुर्गुण है, आप में भी होंगे।
आप अपने आप को देखोगे ना तो अपने आप को आप परफेक्ट पाओगे ही नहीं। आपको लगेगा कि आप में ये दोष, ये दोष, ये दोष। आप विकारी हो जाते, कभी लोभी हो जाते, कभी क्रोधी हो जाते, कभी कामी हो जाते, कभी बहुत अच्छे हो जाते हैं, है ना। आप में ही वो भिन्न भिन्न रंग दिखाई देते हैं। दुनिया रंग बाद में दिखाती है, आपका मन रंग सबसे पहले दिखाता है, ठीक है। मेरा आपसे केवल इतना कहना है कि आप में जो कोई भी दोष हो होने दो, आप जैसे कोई हो होने दो, आपको जो कुछ पसंद हो होने दो, केवल आपकी प्रीति परमात्मा से हो जाए ना, सारे सद्गुण आपके भीतर आ जाए। क्योंकि एक प्रीति ही ऐसी चीज है जो आपको बदलने को मजबूर करती है। एक प्रीति ही ऐसी है जो आपको उसके जैसा होने को मजबूर करती है। एक प्रीति ही ऐसी है जो आपको उसके जैसा बनने को लालायित करती है। यदि आप बदलने वाले संसार से प्रीति करते हैं तो आज उसकी बातें अच्छी लगती है, कल उसकी बातें बुरी भी लग सकती है। पर परमात्मा एक रस है, परमात्मा नित्य है, परमात्मा जब चाहो उस समय रसीला है। और रस किसको नहीं चाहिए, प्रेम किसको नहीं चाहिए, उत्साह किसको नहीं चाहिए? तो परमात्मा चौबीसों घंटे, सातों दिन, तीन सौ पैंसठ दिन और आपकी ताउम्र रसमय है। यदि हम उस परमात्मा से प्रीति करते हैं तो हम में दुर्गुण है देखो मत, आप केवल उससे प्रीति करने का ठान लो। यदि आप ईश्वर से प्रीति करते हैं ना, उसे कब क्या कैसे आप में सद्गुण भरना है वो उस पर छोड़ दो, केवल आपका प्रीति करने का काम है। आप मार्केट में जाते हैं, बाजार में जाते हैं, या आप कुछ खरीदने जाते हैं, या आप फॉरेन तक चले जाते हैं, तब भी भी आपको आपकी प्रीति का विषय याद रहता है, ठीक है ना। आपको अगर पत्नी में प्रीति है तो आप कितना ही दूर क्यों ना चले जाओ, आपको याद रहेगा मेरी माँ, मेरा भाई, आ, मेरी पत्नी, मेरा पति मेरा इंतज़ार कर रहा है। कर रहा है कि नहीं कर रहा आपको नहीं पता, पर आप इंतज़ार करते हैं। आपको लगता है कि मुझे उसके पास जल्दी जाना चाहिए, ठीक है, आपकी प्रीति है। तो प्रीति कहीं पर भी हो, घूम फिर कर उसके पास चली जाती है। जिसके पास आपकी प्रीति हो, उस प्रीति का विषय घूम फिर कर वही आ जाता है। ऐसे ही आप संसार में घूमो फिरो, पहनो, नाचो कूदो, मना नहीं है, पर आपके प्रीति का केंद्र परमात्मा को रखोगे तो घूम फिर के आपकी नजर उसी पर टिक जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। घूमो पर गुमो मत, देखो पर उलझो मत।
चखो पर बहो मत। मैं बाजार से गुजरता हूँ, राम जी के गुरु कहते हैं मैं बाजार से गुजरता हूँ पर खरीदार नहीं हूँ। ऐसे हम बाजार में रहते हैं, ये संसार में आप सन्यासी बन जाओ या आप गृहस्थी बन जाओ या आप वान बहुत बड़े विद्वान बन जाओ या संसार का त्याग कर लो, तब भी, भी वो संसार ही है। संसार को छोड़ दोगे ना तब भी, भी संसार ही होगा जहां पर वो गुफा में जाकर बैठेगा, क्योंकि वो अपना संसार अलग बना लेता है। जो जोगेश्वरी, जो तपेश्वरी, जो खड़ेश्वरी होते हैं, आपको लगता है कि ओ हो हो कितने महान आत्मा है और ये लोग तो वर्षों तक तपस्या करते हैं, एक पैर पर खड़े रह के। उनका संसार अपना है, उन्होंने भी अपना संसार बना लिया है। तो जहाँ ये मन है ना, ये मन संसार से बना है, प्रकृति से बना है, तो इसको तो आप अपने से अलग कर ही नहीं सकते। केवल आप जहां रहते हो, अपने प्रीति का केंद्र यदि परमात्मा को बना लिया तो घूम फिर कर आपको परमात्मा के पास जाना है। वो आपको स्मरण दिलाता रहेगा हर बार। यदि आप खाना खा रहे हैं, यदि आप उलझे हुए हैं, तब भी, भी यदि आपका प्रीति का स्थान कोई है, परमात्मा है, जैसे आप कितना ही आ, नाच कूद लो और आपकी प्रीति का पार्टनर आपके साथ नहीं है, जिसके साथ आप, हम पार्टनर इसीलिए कहेंगे, ज़रूरी नहीं वो पति पत्नी ही हो, वो प्रीति का आपका शेयर करने वाला माँ भी हो सकती है, पिता भी हो सकता है, भाई भी हो सकता है, बहन भी हो सकती है, पर वो साथ नहीं है। आप एंजॉय करते हो, आप नाचते कूदते हो, पर थोड़ी देर के बाद वो आपके दिल में दस्तक जरूर देता है कि याद करना है आपको, और आपको याद आती है। उसकी प्रीति आपके हृदय को दस्तक देती है, है ना? आप अपने आप से पूछिए कि आप दिन भर से उठते हैं और रात को सोते हैं, उसमें कितने सारे काम करते हैं, उन सारे कामों में आपको भगवान, आपकी प्रीति का इष्ट वो गुरु हो सकता है, वो आपका इष्ट परमेश्वर परमात्मा हो सकता है। आपको कितनी बार याद आता है? अगर सौ बार याद आता है ना, तो आप समझ लो कि इसने आपका चयन कर लिया है। हर हर काम के बाद यदि आपको याद आता है ना, तो समझ लो कि उसने दस्तक दे दी है और ये आज नहीं तो कल आपको उठाने वाला है। आपकी प्रीति कहाँ है? और सावधान रहिएगा, यदि आपकी प्रीति धन में है, यदि आपकी प्रीति किसी रिश्तों में है, तो भले आज आपको अच्छा लगता है, पर यही धन और यही रिश्ते आपको धोखा देंगे ज़रूर, क्योंकि ये उनकी फितरत है, ये उनकी तासीर है। इसीलिए प्रीति का स्थान केवल परमात्मा ही होना चाहिए, जो बदलता नहीं है, धोखा नहीं देता, मरता नहीं है और कुछ कहता भी नहीं है। आप लड़ लो, लड़ो, उसको कोई दिक्कत नहीं है। प्रीति करो, उसको कोई दिक्कत नहीं है। गालियां दे दो तो शिशुपाल का उद्धार हो गया। नारद ने पूछा कृष्ण से कि केशव, मुझे एक सवाल समझ में, एक एक बात मुझे समझ में नहीं आती है, कृपया मुझे समझाने का प्रयास कीजिए कि शिशुपाल ने आपको सौ गाली दी, सौ, ऐसा नहीं कि दो तीन, उसे कोढ़ हो जाना चाहिए, इतना वो बुरी तरह मरना चाहिए, पर उसके स्थान पर आपने उसको वही मुक्ति दी जो एक योगी को मिलनी चाहिए। जो योगी दिन भर तपस्या करते हैं, कृष्ण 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 आपके नाम का रटन करते हैं, जो प्रत्येक वस्तु में परमात्मा के दर्शन करने की कोशिश करते हैं, ऐसे भक्तों को जो गति होनी चाहिए वही गति शिशुपाल की हुई है। भला ऐसा क्यों? सौ गाली, वो भी परमात्मा को, स्वयं को, और आप इंतजार करते रहे कि सौ गाली तक मैं सुनता रहूं, ऐसा क्यों किया आपने? कृष्ण बहुत सुंदर उत्तर देते हैं। कृष्ण कहते हैं, नारद, उसने गाली दी, किसको दी? बोले आपको। योगी ध्यान किसका करते हैं? आपका। तो नारद, मैं ये नहीं देखता, मैं वो विषय नहीं देखता कि उसका संबंध मेरे से शत्रु का है, मित्र का है, प्रेम भाव का है या अन्य भाव का है, पुत्र भाव का है, मित्र भाव का है, शत्रु भाव का या मेरे वैर भाव का है। मैं ये देखता हूं कि संबंध किससे, मुझसे है ना, सबको एक जैसी मुक्ति दे, मेरे से है ना। उसने गाली किसको, उसकी गाली के चिंतन में कौन था? मैं था। ऐसा उदार परमात्मा आपको कहीं और देखने को नहीं मिलेगा। आप दुनिया में किसी को गाली देकर तो देखो, पता चल जाएगा। आपकी प्रीति का केंद्र हो, उसे आप गाली दो, ઠેકાણે પાડી નાખે બરોબર એમ। બીજી વાર તમે આંખ ઉપાડીને જુઓ તો ખરા। पर परमात्मा है। एक जवाब सुंदर देते हैं कि मैंने शिशुपाल ने गालियां दी वो नहीं देखा नारद, पर उसका वैर किससे था? मुझसे था ना। मतलब उसके चिंतन में तो मैं था ना, किसी भी रूप में। तो आपके चिंतन में वो होना चाहिए। आप शत्रुता रखना चाहते हो रखिए, पर मेरा ऐसा मानना है कि रावण और कंस को या शिशुपाल को गति जो भी हुई है ये परमात्मा की उदारता है कि उन्होंने उसकी अच्छी गति कर दी। पर अगर आपको आपके हृदय को पावन करना है और रसमय जीवन जीना है तो भक्ति ही सर्वश्रेष्ठ है। वैर क्यों रखना? वो तो प्रीति के काबिल है ना।
प्रीति रख के अपने हृदय को पावन करना चाहिए। पर वरना अगर आपके प्रीति का केंद्र परमात्मा है तो वो गाली भी सुनता है, आपका वैर भाव भी सुनता है। तो केंद्र आपका क्या है? आपका केंद्र यदि परमात्मा है, आप यदि परमात्मा से प्रीति करते हैं तो आप निश्चय जानिए आपको लाख दुर्गुण है, फिर भी आप सद्गुणी बनके एक न एक दिन अपने लक्ष्य को जरूर हासिल करते हो। एक एक हाड़ मांस का पिंजर, यदि हाड़ मांस की पत्नी या पति एक दूसरे के लिए इतना परिवर्तित होने को तैयार हो जाते हैं, इतना अपने आप में बदलाव ला देते हैं, तो आप यदि परमात्मा से प्रीति करेंगे तो परमात्मा अपने गुण आपको नहीं देगा। वो सर्वगुण संपन्न है, वो आनंद दाता है, वो रस दाता है, वो प्रीति दाता है। आपको वही मिलेगा जो वो स्वयं है। हम देखते हैं ना कई बार कि आ, एक दूसरे के साथ पति पत्नी एक दूसरे के साथ रह के एक दूसरे के गुण ग्रहण करने लगते हैं। पहले पत्नी बहुत अच्छी होती है, बाद में पति अगर थोड़ा सा ऐसा टेढ़ा होता है तो बीवियां भी टेढ़ी हो जाती है, या बीवियां टेढ़ी होती तो पति भी बाद में टेढ़े होने लगते हैं, आपको पता होगा। और माएँ बेचारी रोती रहती है, મારો છોરો બદલાઈ ગયો, કારણ કે બૈરી બદલાવેલી હતી ને એટલે દીકરો બદલાઈ ગયો. કેમ? કારણ કે એકબીજાના ગુણ ગ્રહણ કરો છો, एक दूसरे के गुण ग्राह्यता होती है मनुष्य में, जिसके साथ रहते हैं उसके गुण आप एक दूसरे को धारण करते हो।